आज आपको नेत्र से थोड़ी पीड़ा होने की समभाना बन रही है आज अपने के साथ मिलेगा आपको जो अपने लोग है उनके साथ क्वालिटी टाइम बिता सकते इसका प्रवल्योग बन रहा है परिवारी किसे तेची रहेगी दामपत जियों न अच्छा होगा माता पिता का सुख मिलेगा सौधानी क्या अबरत नहीं है आपने नेत्र पर ध्यान दें उपाय क्या करना काली गाय को चारा खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा सुभं के आठ सुभरंग है सीगरीन लक मिटर हच्छे हरे किर्शिन अब करपूर गवरं करुलावतारं संसार सारं भुजगेंद्र हारं सदा बसंत मिर्दार विंदे भवं भवाने सहितम नमामी नमस्कार मैं हूँ जोट्साचार डॉक्टर विंतर पाठी आप देख रहे हैं भागी गुरु कारिकरम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या सिती है कौन सिती है, कौन सा नच्छत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है चंद्रमा किस राशी पर रहेगा, सुर्यास्त कब होगा, सुर्यास्त कब होगा सारी बात हम आपको बताएंगे इसके बाद बात करेंगे कि आज का महामंत्र क्या है महामंत्र का जब कैसे करेंगे, जब करने साब को क्या लाप मिलेगा अब आईए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। अब दिशा का दिशादूर सूल है। दिशादूर में यात्रा कते ही न करें। दूसरी बात के ध्यान रखना है कि अगर आप कोई भी नयाकारे करना चाहते हैं तो सुभ मूर्थ में करें आपके लिए लाफ रद होगा अब आई हम बात करते हैं आज के महामंतर की आज का महामंतर है ओम आयंग सरिंग ब्रहस्पते नवा यह जो महामंतर है देव गुरु ब्रहस्पती का है ज़िए आप इस महामंतर का जब करते हैं तो आपको नेम, फेम, सम्मान, पत, परतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी या सश्वी होगे, परिवारे की स्थिते अच्छी होगी, आपका केरियर अच्छा होगा और अगर किसी को साधी बाख लेकर के दिक्कत हो रही होगी तो इस मंतर के जब करने से आपके सभी प्रकार की समझाओं का समधान होगा इस मंतर को कैसे पढ़ना है, क्या करें कि हल्दी का माला बनावें और हल्दी की माला से जब करें और जब ये जब करें तो कम से कम पीले रंगा वस्तर जरूर धारण करें आपके लिए काफी अच्छा रहेगा